बिस्मिल्ला रुमान रहीम, अस्सलाम अलेकुम जी, आल फोर यू, कुकिंग एंड वलॉग के किचन में खुशाम दीद, आज रमजान मुबारिक के लिए बहुत ही जबर्दस, बहुत यूनीक रेसिपी है, तो एंड तक वीडियो को आप लिए देखना है, पसंद आने की अधा कप में लिए हैं मैदा, और आजा चावल का आटा अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप सावल को ब्लेंडर में डाल कर छान ले तो आ को आपके पास आटा मुझूत हो जाएगा अब हम इसमें जो चीजे डालें गे में आपको बिताती हूं, दो अधत ब करें एक पास पान कोबी जिसको मेंने बारीक काट लिया है चैना में तक्रीबन एक नब पास बla Aba और यहां पर मसालों में मेरे पास है हल्दी, आदी चाय का चमच, जीरा एक चाय का चमच, लाल मिर्च पाउडर एक खाने का चमच, दड़ा मिर्च, और नमक हस्व जरूरत में नेक खाने का चमच लिए है बाद में चेक करूंगी अब मैं इन तमाम चीजों को सक्सी डूब या नी ऐनी सख्त नहीं बिल्कुल पकोड़ों जैसी डूज जैसे है मैं उस तरह त्यार करूंगी लेकिन थोड़ी पकोड़ों से पकोड़े तो पानी, क्या आत्यु के पानी दिखा दुग आता है क्या ליक चाहिए में भी चाहार मेरा कारें जिसमें होगा पानी है तुम माइन बंसी कम हम होगा है कि क्यान दिएक ददू काया है इससे बहुत ही कुरकुरी से हमारी टिक्कियां त्यार होंगी तो अब मैं इसकी टिक्कियां बनाती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह बनाएंगी और हमने हातों को हलका सा पानी लगा लेना है और जितने साइज में आपने टिक्की बनानी है आपने उठाना है इस तरह है यह देखें इस तरह किया और बीच में रखके हलका सा प्रेस करना है आपने और टिक्की की एक शेप दे लेनी है यह देखें इस तरीके से ठीक है मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूं, यह देखें, जितने साइज में आपको चाहिए, आपने उठाया, ठीक है, और इस तरह, और ऐसे रखके हलका सा प्रेस करना है, और टिकी की एक शेप देनी है आपने, और बस, और मैंने घी रखा हुआ है गरम होने के लिए, जो कि न सब्सक्राइब करते हैं, तो बहुत ही मज़ेदार यह हमारी रस्पी त्यार होगी, जो मैंने आपको चट्निया सिखाई हुई है, बहुत सारी आप उन चट्नियों के साथ यह रखें, साथ में वो चट्निया, और मज़े से अफ्तारी के वक्त यह रखेंगे, तो यकीन सब साथ के मुँऐ में पानी आजाएगा, अभी यह देखे, भूछ तरह यह राएदा तो इसको फ्राई करते हैं, तो इसको फ्राइब करते हैं, बिसमिल्ला रमालाहीर, यह रखें, और फ्लेम को ढ़िए बहुत ज़ादा कम भी नहीं रखना आपने और बहुत ज़ादा हाई कि ग्लाए आप ये प्लिट दिया स्वाइब से लिखनाएं दो सकते हैं कि अपधनी ग्लेश में चल door दप ब्लीकर एधना नंुटा साथय चाल बाहर दिया दिया हमने बाहर इतना नीट देखना कीर चाल को आप लगह कम दिया 30 लोएध नहां द यृड़म तो इसके लिए माज़रत तो मजीब जो है मैं वो फ्राइ करती हूँ यह देखे मैंने बना के रखी हुई है लेकिन इसका बहुत ही प्यारा कलर आया है गोल्डन सा आपको जो कलर पसंद है आप उसी कलर में फ्राइ कर सकते हैं इसको तो लीजिए जनाब बहुत ही मज़ेदार कुरकुरी टिकियां जो है वो तैयार है हमारी वेजेटेबल की इतनी कलर फुल सी इतनी मज़ेदार किसम की यूनीक टिकियां तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें चैनल को करें जादा से जादा शेयर करें वीडियो को एंड तक देखें तो अगली वीडियो तक के लिए जाज़त दीजिए अलाहाफिज